दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग अपनी Linguistics की वीडियो को आगे बढ़ाते हुए समझने की कोशिश करेंगे कि ये फिनोलॉजी क्या है। इससे पहले मैं Linguistics के बेसिक के बारे में, Phonetics के बारे में दो वीडियोस बना चुका हूं, तीन वीडियोस बना चुका हूं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो इस वीडियो को समझने के लिए आपको वो तीनों वीडियोस देखना बहुत ही जरूरी है, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अभी जाकर देख लीजिए। तो आज की इस वीडियो में हम लोग फिनोलॉजी को समझने की कोशिश करेंगे। ये बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक है दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर साउंड के पैटर्न को समझना पड़ता है, इसलिए मैं छोटी-छोटी वीडियोस बना करके इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो के खत्म होने के बाद में मिलता हूं। दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने जो कुछ भी डिस्कस किया Linguistics में, उसमें ज़्यादातर पार्ट Phonetics का था। आपने अगर नोट किया हो तो मैंने सिर्फ Phonetics Phonetics की बातें की है। अब हम लोग दूसरी ब्रांचेस पर भी चलते हैं जिनको पढ़ना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना पढ़ना इंपॉर्टेंट है Phonetics को। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा फिनोलॉजी। इस वीडियो को समझने के लिए मैं आपको एक बार फिर से कहूँगा कि आपको पिछली वीडियोस जाकर देख लेने चाहिए, खास करके Linguistics वाली वीडियो को। उस वीडियो से शुरू करो, आपको तीन वीडियोस मिलेगी, चौथी वीडियो ये है, तब जाकर आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छे से क्लियरली समझ में आएगी। जैसा कि मैंने अपनी लिंग्विस्टिक वाली वीडियो के अंदर बताया था, ये भी Linguistics की एक ब्रांच है दोस्तों, और इसमें किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज के साउंड सिस्टम को स्टडी किया जाता है। ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा, मैं सिंपली समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे इससे पहले हमने Phonetics पढ़ी थी, उसके अंदर हम लोग साउंड को स्टडी कर रहे थे कि साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब उन साउंड से बनते हैं पैटर्न्स, जैसे अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ये सब साउंड्स हैं। अब इन सबको मिलाओगे तभी तो पैटर्न बनेंगे। इन पैटर्न्स को जिसमें हम स्टडी करते हैं उसको कहा जाता है फोनोलॉजी। समझ में आ गया होगा। और ये पैटर्न भी हम लोग सारे पैटर्न्स को स्टडी नहीं करेंगे कि सारी लैंग्वेजेस के पैटर्न को स्टडी करेंगे। हिंदी, उर्दू, इंग्लिश, सारी लैंग्वेजेस अपने अपने हिसाब से पैटर्न बनाती है साउंड के। तो इसलिए कहा था मैंने किसी स्पेसिफिक लैंग्वेज के साउंड सिस्टम या साउंड पैटर्न को स्टडी करना फेनोलॉजी कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, इंग्लिश लैंग्वेज में साउंड के पैटर्न्स कैसे बनते हैं, ये स्टडी अगर हम करेंगे तो ये फोनोलॉजी में की जाएगी। नहीं समझ में आया? और सिंपल करके समझाता हूँ। जैसे इंग्लिश लैंग्वेज ही ले लो, क्योंकि हम इंग्लिश के स्टूडेंट हैं तो इंग्लिश लैंग्वेज ले लो। आपने कई बार इंग्लिश लैंग्वेज के साउंड सिस्टम को नोटिस किया है, लेकिन आप बिल्कुल बेखबर हो उस चीज़ से। जैसे एक एग्जांपल लेता हूं मैं, machine, M A C H I N E, machine, और एक होता है मैकेनिज्म। अब ये दोनों वर्ड्स मैंने आपके सामने रखे, अगर आप ध्यान से देखो तो दोनों की स्पेलिंग में सी एच आ रहा है, लेकिन मशीन के केस में ये सी एच श साउंड को प्रोड्यूस कर रहा है और मैकेनिज्म के केस में यही सी एच क साउंड को प्रोड्यूस कर रहा है। मैकेनिज्म, मशीन, मैकेनिज्म। तो आपने कभी नोट किया है यहाँ भी सी एच है, यहाँ भी सी एच है, यहाँ पे श क्यों और यहाँ पे क क्यों? सी एच तो सेम ही है, ये अलग-अलग साउंड क्यों प्रोड्यूस कर रहा है? जब हम इसको स्टडी करते हैं ना दोस्तों, इस साउंड पैटर्न को स्टडी करते हैं कि सी एच अलग-अलग साउंड क्यों प्रोड्यूस कर रहा है, तो उसे हम फिनोलॉजी बोलते हैं। उम्मीद करता हूँ अभी तो समझ में आ गया होगा, और अगर नहीं समझ में आया तो एक और एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ। जैसे एस ई ए सी, ये समुंदर वाला सी होता है, और एस ई ई सी ये देखने वाला सी होता है। ये सी और सी दोनों की स्पेलिंग अलग-अलग है, यहाँ पे ई ए आ रहा है और यहाँ पे ई ई आ रहा है, लेकिन दोनों सेम से ही क्यों प्रोनाउंस हो रहे हैं, इस चीज को हम समझते हैं फिनोलॉजी में। अब समझ में आ गया होगा, अब तो आ ही गया होगा। मैंने सिंपल से सिंपल शब्दों में आपको समझाने की कोशिश की है कि ये फिनोलॉजी होता क्या है। अब दोस्तों मैं फिनोलॉजी की दो इंपॉर्टेंट ब्रांचेस की बात करता हूँ। फिनोलॉजी की दो इंपॉर्टेंट ब्रांचेस होती है, वैसे तो चार होती है, लेकिन मैं आपको दो के बारे में बताता हूँ। एक होती है सेगमेंटल फिनोलॉजी और दूसरी होती है सुप्रा सेगमेंटल फिनोलॉजी। अब अगर हमें फिनोलॉजी को समझना है तो हमें इन दोनों ब्रांचेस को समझना पड़ेगा। ये सेगमेंटल फिनोलॉजी क्या होती है और सुप्रा सेगमेंटल फिनोलॉजी क्या होती है। पहले हम लोग सेगमेंटल फिनोलॉजी को समझने की कोशिश करते हैं। पहले इस वर्ड सेगमेंटल का मतलब समझते हैं। सेगमेंटल का मतलब होता है टुकड़े टुकड़े कर देना या तोड़ देना, टोटे टोटे कर देना। तो जब हम किसी साउंड के पैटर्न को टोटे टोटे करके समझते हैं, टुकड़े टुकड़े करके समझते हैं, जैसे वॉल्स को समझें, कॉन्सोनेंट्स को समझें, वॉल्स के अंदर भी मोनोफ्थोंग्स को समझें, डिफ्थोंग्स को समझें, ट्रिप्थोंग्स को समझें, इन सब को समझें, तो हम उस साउंड के पैटर्न को टुकड़े टुकड़े करके समझ रहे हैं। तो किसी भी साउंड के पैटर्न को टुकड़े टुकड़े करके समझना सेगमेंटल फिनोलॉजी कहलाता है। जबकि सुप्रा सेगमेंटल में क्या होता है, सुप्रा सेगमेंटल के अंदर इसी साउंड पैटर्न के म्यूजिकल एस्पेक्ट्स को समझने की कोशिश करते हैं। ये लिटरेचर वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे है मैं समझाता हूं। इसके अंदर हम पढ़ते हैं कि कौन से वर्ड पर कितना स्ट्रेस पड़ रहा है और कौन से वर्ड पर स्ट्रेस नहीं पड़ रहा है। इसमें हम रिदम को समझते हैं, इंटोनेशन को, यानी कुछ भी वर्ड हम बोलते हैं तो किसमें हमारी वॉइस की पिच ज़्यादा हो रही है, किसमें कम हो रही है, ये सब हम सुप्रा सेगमेंटल फिनोलॉजी में समझते हैं। मतलब कौन से सिलेबल पे स्ट्रेस पड़ रहा है, कौन से सिलेबल पे स्ट्रेस कम पड़ रहा है, ये सब चीज़ें समझते हैं हम सुप्रा सेगमेंटल में, जो कि हमारे मीटर के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब हम पोएट्री के अंदर मीटर को पढ़ते हैं तो उसमें स्ट्रेस और अनस्ट्रेस सिलेबल के बारे में पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ जरूर समझ में आया होगा कि ये फिनोलॉजी क्या है और इसके अंदर कैसे पैटर्न्स को समझा जाता है। मैं छोटी-छोटी वीडियोस बनाकर समझाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं आगे और वीडियोस बनाऊंगा इस पर। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।